दोस्तों पिछले वीडियो में हमने अपना AdSense अकाउंट में आई डिरेंटी को वेरिफाइट किया था यानि पाचान को वेरिफाइट किया था PN कार्ट को अपलोड करके अब आप जैसे अपना पाचान को वेरिफाइट करते हैं वाईसे दूसरे और तीसरे दिन AdSense के करेंगे तो इस वीडियो में हम अपना AdSense को यहां पे वेरिफाइट करेंगे आप जब कोई नया AdSense अकाउंट मनाते हैं और जब आपके ब्लॉग या फिर YouTube चैनल का कमाई यहां पे 10 डॉलर पूरा हो जाता है तो फिर सबसे पहले हमें अपना आई डिरेंटी को वेरिफा सकते हैं आई डिरेंटी वेरिफिकेशन के सामने complete लिखा है क्योंकि हमने पिछले वीडियो में अपना डिरेंटी को वेरिफाइट कर लिया था अभी नीचे यहां पे एडिरेस वेरिफिकेशन के लिए यहां नीचे पीन मांग रहा है छे अंक का पीन तो जब उपर यह मैस लेकिन कई बार होता के आए कि हमारे एडिरेस पे पीन आ नहीं asthma है चाहे आपका आई घर जो एगावेडिया में ओ तो आपे नहीं पहुंच पाता है या फिर कोई और रीज demand के वजय से पीन नहीं आ पता है तो हमें यहां पे 28 दिन काव करना होती है तो क्योंकि AdSense ने हमारे address पे 20 जनवारी 2022 कोई pin भेजा था जो कि ये एक महीना से भी उपर हो चुका है और अभी तक हमारे पास pin नहीं आया है तो हमें यहां पे तीन मौका मिलता है दुबारा से recent pin करने के लिए तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि यहां recent pin के उपर क्लिक करें तो फिर से AdSense उसी pin का एक दूसरा कॉपी हमारे address पे भेजदेगा अगर दुबारा भी नहीं आएगा हम फिर से एक महीना वेट करेंगे दुबारा में हम भी नहीं आएगा तो फिर हमें तीसरा बार यहां पे recent pin करने का option मिलेगा और फिर से हम एक महीना वेट करेंगे और अगर तीसरा बार भी नहीं आएगा फिन तो फिर चौथा महीना में एडसेंस आपको यहाँ पे अपना एडरेस को वेरिफाइट करने के लिए ओनलाइन सुविधा दे देगा यानि कि हमें जो अपना वोटर आईडी काड है उसको ओनलाइन अपलोड करने का सुविधा पे वोटर आईडी काड अपलोड करने का उपसन मिलेगा फिर आप यहाँ पे जैसे अपना वोटर आईडी काड अपलोड करेंगे वैसे आपका एडरेस वेरिफाइड हो जाएगा और अगर पीन आ जाता है तो फिर आप पीन यहाँ पे डालके सब्मीट पे किलिक कर लेकिन recent pin करने के पहले हमें अपना address में कुछ बदलाव करना है हम क्या करेंगे कि अपना address में अपना mobile नंबर दे देंगे ताकि जो डांकिया है वो अगर आपके घर तक नहीं पहुंच पा रहा है तो फिर वो आपके mobile पे phone करेगा और फिर आपसे संपर्क कर लेगा तो address में बदलाव करने के लिए इस side में एक option है payment info इसके उपर क्लिक करेंगे और फिर यह इस तरीके का page open हो जाएगा अभी इसमें नीचे के तरफ आएंगे और यहाँ पे settings लिखा है और इसके नीचे यहाँ पे minus setting लिखा है इसके उपर क्लिक करना है और इसके बाद यह इस तरीके page open होगा इसमें नीचे के तरफ आएंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है name and address और इसके सामने यह जो pane का icon है इसके उपर क्लिक करेंगे तो देखिए यह pane के icon पर क्लिक करते ही हमारा address edit करने के लिए edit more में open हो जाएगा तो अभी हम यहाँ पे address line 1 में अपना पूरा सब लिखे हैं गाउं और टाउन विलेज और इसके बाद थाना और इसके बाद जो दूसरा address line 2 है इसमें आपको अपना district लिख देना है और इसके बाद इसी में क्लिक करके एक space देंगे और यहाँ पे contact number लिखेंगे contact number और फिर space देखे हम अपना mobile number इसमें डाल देंगे तो देखिए यह मैंने contact number लिखे mobile number टाइप कर दिया इससे होगा यह कि जब भी डाकिया आएगा आपके address पे नहीं पहुँच पाएगा तो फिर इसी number के जरीए क्योंकि यह number आपके जो लिफाफा रहेगा उसके उपर address के बगल में छपा रहेगा तो इसी number के जरीए हो आपसे contact कर पाए इसके अलावा नीचे भी यहाँ पे phone number डालने का option दिया गया है तो इसमें भी आप अपना mobile number टाइप कर सकते हैं और इसके बाद फिर नीचे के तरफ आएंगे और यहाँ पे save का बटन है इसके उपर click कर देंगे तो यह address save हो जाएगा और अब हम दुबारा से recent pin करेंगे त क्लिक कर देंगे और इसके बाद फिर से यहाँ पर दुबारा से recent pin के button पर click कर देंगे तो यह जो है दुबारा से अपके इसी address पर pin भेजेगा और जब हमारे पास pin आ जाएगा तो फिर हम pin को यहाँ पर type करेंगे और फिर submit के button पर click करके अपना address को verify कर लेंगे अभी फिला का तो फिर मैं अपना address को verify करते हुए एक दूसरा वीडियो बना दूंगा जिसको देखकर आप भी अगर आपका भी pin नहीं आता है तो आप online वोटर आईडी काट के जड़िए अपना address को verify कर पाएंगे तो दोस्तों इस वीडियो का यही पर समाप्त करते हैं जय हिंद जे मत्राओं